गलती, विफलता, असम्मान, निराशा और अस्वीकृति, ये पाँच चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान को तोड़ भी सकती हैं और जोड़ भी सकती हैं। लेकिन दोस्तों, आज तक जो भी लोग सफलता के चरम पर पहुँचे हैं, उन्होंने इन पाँचों चीज़ों का डट कर सामना किया है। ये स्थितियाँ सभी के जीवन में आती हैं, लेकिन अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपको पॉजिटिव रहना है, क्योंकि इसके बगैर आप जीवन में सफल हो ही नहीं सकते और ऐसा कोई सफल व्यक्ति इस धरती पर नहीं हुआ जिसने इन परिस्थितियों का सामना न किया हो। नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash के मॉर्निंग न्यूज़ सेशन में। दोस्तों, आज है सात नवंबर, शुरू करते हैं आज की मॉर्निंग न्यूज़। तो उससे पहले आप लोग एक टाइम टेबल नोट करिए कि रोज़ सुबह साढ़े सात बजे तक आपको मॉर्निंग न्यूज़ दे दी जाती है। इसके अलावा अगर आप यूपी ट्रिपल एस सी की जूनियर असिस्टेंट वन रक्षक परीक्षा यूपी पी सी एस दो हज़ार उन्नीस के अलावा S S C, R R B, N T P C आदि परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए सामान्य अध्ययन, सामान्य जागरूकता पर आधारित एक प्रश्न पत्र आपको रोज़ दोपहर में एक बजे दे दिया जाता है। इसमें आप पार्टिसिपेट जरूर करें। शिक्षक भर्ती परीक्षा यूपी टेट और अगर आप सी टेट की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए भी एक प्रैक्टिस सेट रोज़ शाम को सात बजे अपलोड कर दिया जाता है। तो कृपया चैनल पर VISIT करें और नोटिफिकेशन बिल्कुल फ्री में प्राप्त करने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको प्रेस कर दें और बेल आइकन को ऑन कर लें। तो दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में छः नवंबर की जो सुनवाई थी वो पूरी नहीं हुई, यूँ कह सकते हो आप, क्योंकि नई डेट लग गई। कारण ये था कि अभी तक की जो सुनवाई हो रही थी, जिस बेंच ने सुनवाई की थी और दो पक्षों को सुना था, उसमें सरकार का भी पक्ष था और इसके अलावा बीएड और बीटीसी कटाव बचाव पक्ष, यानी कि बीएड और बीटीसी के ऐसे अभ्यर्थी जो कि कटाव के समर्थक हैं, तो उनके द्वारा जो पक्ष रखा गया था उनकी सुनवाई की गई थी जिस बेंच के द्वारा। कल जब सुनवाई शुरू हुई साढ़े दस बजे के आसपास, तो मांग ये रखी गई कि क्योंकि पुरानी बेंच ने काफ़ी सुनवाई कर ली है तो नई बेंच को इसमें इन्वॉल्व ना किया जाए और जो फाइनल सुनवाई है, फाइनल हियरिंग है, वो पुरानी बेंच ही करे। तो अगली जो बेंच, पुरानी बेंच जो अगली डेट को बैठेगी वो डेट लगाई गई है तेरह नवंबर, यानी कि अब जो अगली डेट है वो तेरह नवंबर को है। तो यहाँ पर शिक्षा मित्रों के वकील और कटाव बचाव पक्ष के जो वकील थे, दोनों ने ही स्वीकृति यहाँ पर जताई कि ठीक है, यहाँ पर जो सुनवाई हुई है उसमें माननीय जस्टिस पंकज जायसवाल और जस्टिस इरशाद अली जी थे, तो इन्हीं की बेंच सुनवाई करे, क्योंकि इन्हीं यही है वो बेंच थी जो कि पुरानी जो सुनवाई कर चुकी है। ठीक है, तो देखो अगली डेट लग गई है तेरह नवंबर। और दोस्तों यहाँ पर अब अगर देखा जाए तो अगर चार पाँच डेट तक सुनवाई हो जाए लगातार, तो इसका जो आर्डर है वो भी आ सकता है। देखो आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव बिल्कुल भी नहीं होना है। लेकिन इसी के साथ साथ मैं आप लोगों से ये भी कहता हूँ कि ये जो एग्ज़ाम था आपने दे दिया और अब जो कुछ भी होना है वो सरकार को करना है, या यूँ कहिए कि वो समय के हाथ में है। तो आपको जो आने वाली भर्तियाँ हैं या जो वर्तमान में जो भर्तियाँ गतिमान हैं उस पर आपको फोकस करना चाहिए। बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि बस आपने एक एग्ज़ाम दे दिया और भाग्य के भरोसे आप बैठ जाओ, ऐसा नहीं करना चाहिए आपको। देखो, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि टीजीटी पीजीटी 2019 का विज्ञापन कब आएगा। तो दोस्तों, अब 2019 का भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मांग भी तेज हो गई है। असल में चयन बोर्ड ने कोर्ट में हलफनामा जो लगाया था उसमें कहा था कि अक्टूबर महीने में वो विज्ञापन को जारी कर देंगे। तो क्योंकि अक्टूबर अभी तक मतलब ख़त्म हो गया और विज्ञापन जो है वो अभी तक जारी नहीं हुआ, तो अभ्यर्थी जो है मांग कर रहे हैं कि विज्ञापन को अतिशीघ्र जारी कर दिया जाए। तो दोस्तों, इसकी भी शासन ने नई शिक्षा नीति के तहत भर्ती कराने का भी आदेश दिया है और कुल मिला के अगर देखा जाए तो जो रिक्त पदों के बारे में जानकारी मांगी गई थी उसमें लगभग चालीस हज़ार पदों के बारे में जानकारी मिल रही थी, चालीस हज़ार पद होंगे। और आपने देखा भी होगा कि बहुत सारे लोगों ने ये भी कहा था कि इस बार टीजीटी पीजीटी में बम्पर भर्ती होने वाली है, जबकि मैंने आपको सूचित किया था कि ये भर्ती जो होगी वो पंद्रह से सत्रह अठारह हज़ार के बीच में हो सकती है। एग्जैक्ट कितने पद होंगे ये तो नोटिफिकेशन के बाद ही मालूम होगा, लेकिन फिलहाल जो स्पेशल टास्क फोर्स बनाई गई है, क्योंकि सरकार ये मान रही है कि ये जो चालीस हज़ार पद हैं इसमें कुछ पद गलत हैं, फेक हैं, गलत आंकड़े जुटा लिए गए हैं, तो उसको सही सही जांचा जा रहा है। और देखो यहाँ पर न्यूज़ ये निकल के आ रही है कि अभी जो है रिपोर्ट अगर मिल जाएगी इस एसटीएफ की, यानी कि स्पेशल टास्क फोर्स की जो जांच कर रही है, तो उसके बाद विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो। इसी बीच शासन ने यह भी कहा है कि जो नई भर्तियाँ होंगी वो नई शिक्षा नीति पर आधारित होंगी, तो इससे थोड़ा सा डिले और भी हो सकता है। प्रतियोगियों ने टीजीटी 2016 संस्कृत विषय में प्रश्नों के गलत जवाब के आधार पर परिणाम जारी करने का मुद्दा उठाया है और इसके बारे में भी एक खबर आज अखबारों में पब्लिश हुई है। देखो यहाँ पर जो खबर है उसको भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पर यह कहा गया कि संस्कृत में जो पद थे उसमें जो रिजल्ट जारी हुआ है उसमें से चार प्रश्नों के उत्तरों पर अभ्यर्थियों ने यह कहा कि ये गलत हैं और क्योंकि आपत्तियाँ की गई थी और उसके बावजूद रिजल्ट जारी कर दिया गया, तो मतलब ये था कि इसको संज्ञान में लेना चाहिए था। और अगर ऐसा है तो वो उत्तर कुंजी को लेकर चयन बोर्ड की ओर से सुनवाई नहीं किए जाने पर इसके खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका भी दाखिल करेंगे। और इसी प्रकार की आपत्ति सामाजिक विज्ञान सहित कई दूसरे विषयों की भर्ती के अभ्यर्थियों ने भी उठाई है, परंतु चयन बोर्ड पर कोई सुनवाई नहीं हुई। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से परीक्षा परिणाम जारी करने के साथ ही स्पष्ट कर दिया गया है कि लिखित परीक्षा के बाद उत्तरमाला को वेबसाइट पर प्रदर्शित करके निर्धारित तिथि तक मिली आपत्तियों का परीक्षण करके अंतिम उत्तर कुंजी जारी कर दी गई है। और अब मतलब कोई भी जो है ऑब्जेक्शन एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। फिलहाल देखते हैं कि अब ये लड़ाई कैसे आगे बढ़ती है और आइए हम आपको लेके चलते हैं अगली खबर पर। देखो 2012 2012 में बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती के लिए एक विज्ञापन जारी हुआ था और ये जो विज्ञापन था वो 2011 के, यूँ कहो तो 2011 में बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती के लिए विज्ञापन जो मायावती सरकार के समय में जारी किया गया था, उसके बाद चुनाव हो गए थे और भर्ती पूरी नहीं होने के बाद मतलब अगली बार हुआ कि अखिलेश सरकार बन गई थी। तो यहाँ पर हुआ ये था कि बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती पर ऑब्जेक्शन हुआ था 2011 की भर्ती पर और सपा सरकार ने इसके लिए एक नया विज्ञापन जारी किया था और उसमें बहुत सारे लोगों से ऑनलाइन आवेदन भी लिए गए थे। और आवेदन लिए जाने के बाद फिर क्या हुआ था कि मामला कोर्ट में गया था और जो भर्ती कंप्लीट हुई थी वो 2011 के विज्ञापन पर हुई थी। तो 2012 के आवेदन जो लिए गए थे उसमें बहुत सारे अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। या यूँ कहे कि 2011 के भर्ती के सापेक्ष जितने भी लोगों ने आवेदन किया था वो 2012 में भी थे और कुल मिला के कुछ लोगों ने तो 30 और 35 जिलों में आवेदन किया था। तो कुल मिला के 290 करोड़ के आसपास शुल्क जो है के रूप में लोगों ने जमा किया था सरकार के पास और ये शुल्क वापसी अब तक नहीं हुई है। वहीं पर कुछ अभ्यर्थी अब इस बात की मांग कर रहे हैं कि उनकी उम्र अब बची नहीं है कि वो किसी परीक्षा की तैयारी कर सकें और कहीं जॉब पा सकें, तो इसलिए अब उन्हें फीस वापस नहीं चाहिए, उनको नौकरी दे दी जाए। और फ्रेंड्स यहाँ पर अब वो जॉब की मांग कर रहे हैं क्योंकि वो एयर, एयर ओवर एज हो चुके हैं। और यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि बहुत सारे अभ्यर्थियों ने पैंसठ से अधिक जिलों में आवेदन किया था और लगभग तीस से पैंतीस हज़ार रुपये उन्होंने खर्च किए थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि 2012 में परिषदीय विद्यालयों के लिए बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस पदों पर सहायक अध्यापक की भर्ती के लिए जो आवेदन मांगे गए थे, हाई कोर्ट के आदेश के बाद सरकार ने मतलब इससे पहले 2011 में सहायक अध्यापक भर्ती के लिए मांगे गए आवेदन के आधार पर भर्ती पूरी कर दी थी। फिलहाल देखते ये हैं कि यहाँ पर जो अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं, सरकार इनको संज्ञान में लेती है या नहीं लेती है, क्योंकि लंबे समय से अभ्यर्थी मांग ये कर रहे थे कि 2011 और 2012 दोनों के ही विज्ञानों विज्ञापनों पर भर्ती कर दी जाए। और जो पहली भर्ती थी 2011 की वो टेट बेस थी, क्योंकि 2012 की जो भर्ती थी वो अकेडमिक बेस थी। ये भी मैं थोड़ा सा डिफरेंस था वो आपको स्पष्ट कर देता हूँ। चलो आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अगली खबर पर। बता दें आपको कि यूपी टेट 2019 में ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं और इस बार उम्मीद ये जताई जा रही थी कि 15 लाख या उससे अधिक आवेदन हो सकते हैं। तो देखो, अगर आपको आवेदन करना है तो फटाफट कर लो, क्योंकि आगे चलकर सर्वर में प्रॉब्लम आने लगती है और फिर दिक्कतें आपकी भी शुरू हो जाती हैं।
एमटीएस के सात हज़ार निन्यानवे पद के लिए एक लाख से अधिक अभ्यर्थी देंगे परीक्षा। और यहाँ पर जो मध्य क्षेत्र है यानी कि यूपी बिहार, उसके लिए कुल दस सौ चौवन पद निर्धारित किए गए हैं। चौबीस नवंबर को सेकंड पेपर की परीक्षा होनी है। और आपको बता दें कि एमटीएस पेपर टू की जो परीक्षा होगी ये चौबीस नवंबर को देश भर के विभिन्न केंद्रों पर होगी। एमटीएस पेपर वन का जो रिजल्ट है वो मंगलवार को घोषित हुआ था और इसमें एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बासठ अभ्यर्थी सफल हुए हैं। यही द्वितीय पेपर की परीक्षा में शामिल होंगे। और एसएससी ने एमटीएस की कंप्यूटर आधारित परीक्षा 2 से 22 अगस्त तक देश के विभिन्न परीक्षा केंद्रों में कराई थी। पंजीकरण किए थे पैंतीस सॉरी अड़तीस दशमलव पाँच आठ लाख, मतलब लगभग साढ़े अड़तीस लाख अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया था और उसमें परीक्षा में उन्नीस लाख के आसपास परीक्षा में शामिल हुए थे। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि जितने आवेदन होते हैं लगभग उसके आधे लोग ही परीक्षा में शामिल होते हैं। तो दोस्तों चलते हैं आगे, चलते हैं अगली खबर पर। आपको बता दें कि डायट प्रवक्ता गणित के अभ्यर्थियों का साक्षात्कार 18 नवंबर से शुरू हो रहा है और इसके लिए एक विज्ञप्ति यूपी सॉरी यूपीपीएससी यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी कर दी गई है। और जो लोग इस मतलब साक्षात्कार में शामिल होना चाहते हैं वो लोग इस समय वेबसाइट पर VISIT कर लें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। और आपको बता दें कि यहाँ पर 18, 19 और 20 नवंबर को 10 बजे से साक्षात्कार शुरू होंगे। पूरी जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दी गई है। और ये जो विज्ञापन की कटिंग है ये आपको हमारे Facebook page study with Gyan Prakash पर भी और हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगी। इसको आप पढ़ लेना और इसके अकॉर्डिंग डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपना रेडी कर लो और उसके बाद अगर आप इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हो तो समय से पहुंचो और पार्टिसिपेट करो। शुभकामनाएं। आर ओ आर ओ प्रवक्ता भर्ती का परिणाम घोषित करने की मांग तेज हो गई है। लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर प्रभात कुमार ने कई सप्ताह बाद एक बार फिर प्रतियोगियों से मुलाकात की है और यहाँ पर जो प्रतियोगी हैं वो मांग कर रहे हैं कि 2016 और 2017 का परिणाम समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी का जारी कर दिया जाए। अभ्यर्थियों ने प्रवक्ता राजकीय डिग्री कॉलेज स्क्रीनिंग परीक्षा 2017 का परिणाम जल्द घोषित की जाने की भी मांग की है। और दोस्तों चलते चलते आपको बता दें कि राजस्थान उच्च न्यायालय में ग्रेड फोर यानी कि चतुर्थ श्रेणी में इस समय कुल तीन हज़ार चार सौ अठहत्तर पदों पर ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। ये पद कार्यालय चापरासी के समतुल्य हैं और इसमें एक जनवरी 2020 को आयु होनी चाहिए 18 से 40 वर्ष। शैक्षणिक योग्यता के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी अन्य बोर्ड से सेकेंडरी के साथ देवनागरी लिपि में यानी कि हिंदी का ज्ञान होना चाहिए। आवेदन शुल्क है डेढ़ सौ रुपये से जनरल के लिए डेढ़ सौ रुपये और जो आरक्षित है उनको सौ रुपये। अट्ठारह नवंबर से सत्रह दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन होंगे। वेबसाइट होगी H C R A J dot N I C dot in.
और फ्रेंड्स आपको बता दें कि कल जो हमने आपके लिए टेस्ट सीरीज अपलोड की थी UP triple S C junior assistant one रक्षक परीक्षा और यूपी पीसीएस के लिए, उसमें जो प्रश्न हैं बहुत ही अच्छे हैं, उसको भी आप लोग कंप्लीट जरूर कर लेना। उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मैं आगे दीजिए। और याद रखना कि आपका जो अगला टेस्ट होगा इस चैनल पर वो दोपहर में एक बजे होगा। आप सभी सादर आमंत्रित हो। बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।